Hey everyone, welcome to Resolving Chemistry. और आज हम पढ़ने वाले हैं Quantum Numbers के बारे में कि Quantum Numbers क्या होते हैं और इनकी क्या इंपॉर्टेंस है। तो चलिए देखते हैं। The address of an electron is given by quantum numbers. अगर मैं बहुत ही सिंपल वर्ड्स में कहूँ तो मैं ये कहूँगी कि Quantum Numbers किसी भी इलेक्ट्रॉन के एड्रेस को फाइंड आउट करने में हेल्प करते हैं। The address of an electron can be determined by four quantum numbers. किसी भी इलेक्ट्रॉन का जो एड्रेस है वो डिटरमाइंड होता है फोर Quantum Numbers की हेल्प से। इसे हम आगे पढ़ें इससे पहले मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाती हूँ, ठीक है। अगर आप मुझसे पूछेंगे कि मेरा एड्रेस कहाँ है, मैं कहाँ रहती हूँ, तो मैं कहूँगी इंडिया में। पर इंडिया तो एक बहुत बड़ी कंट्री है, इंडिया में कहाँ? मेरा आंसर होगा उत्तराखंड, क्योंकि मैं उत्तराखंड में रहती हूँ। फिर उत्तराखंड में कहाँ, तो कोई डिस्ट्रिक्ट आ जाएगा, डिस्ट्रिक्ट के बाद कोई प्लेस आ जाएगा। तो ये जो लेवल्स हैं इनकी वजह से मेरे एड्रेस को फाइंड आउट करना बहुत ईजी पड़ जाएगा, ठीक है। तो वैसे ही फोर Quantum Numbers क्या हैं, लेवल्स हैं, जिससे कि किसी भी इलेक्ट्रॉन के एड्रेस को हम इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। तो वो फोर Quantum Numbers क्या-क्या हैं, चलिए देखते हैं। पहला आता है Principal Quantum Number, जिसको रिप्रेजेंट किया जाता है स्मॉल एन से, इसे हिंदी में कहते हैं मुख्य क्वांटम संख्या। दूसरा आता है Azimuthal Quantum Number और ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम और सब्सिडरी Quantum Number, जिसे रिप्रेजेंट किया जाता है स्मॉल एल से। ये सब इसी के नाम है। जैसे होता है ना, हमारा स्कूल का नेम होता है, हमारा निक नेम होता है, बहुत सारे नेम होते हैं एक इंसान के, वैसे ही Azimuthal Quantum Number के अपने दो और नाम हैं और इसे हिंदी में कहा जाता है दिगंशी क्वांटम संख्या। फिर थर्ड में आता है मैग्नेटिक Quantum Number, जिसे हम रिप्रेजेंट करते हैं स्मॉल एम से, हिंदी में इसे कहा जाता है चुंबकीय क्वांटम संख्या। और फोर्थ में आता है स्पिन Quantum Number, जिसे कि हिंदी में कहते हैं चक्रण क्वांटम संख्या और इसे रिप्रेजेंट किया जाता है स्मॉल एस से। तो अभी तक हमने Quantum Numbers के नेम पढ़ लिए कि फोर Quantum Numbers क्या हैं और उनको हम किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। अब हम हर एक Quantum Number को डिटेल से पढ़ेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट आ जाता है Principal Quantum Number, जिसको कि स्मॉल एन से रिप्रेजेंट किया जाता है। It denoted the number of cell in which electrons are present. जो Principal Quantum Number होता है वो डिनोट करता है नंबर ऑफ सेल को जहां पर इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं। सेल, इससे याद आता है कि सेल तो हमने बायोलॉजी में पढ़ी थी, अगर किसी की बायो होगी तो, बट chemistry में भी तो सेल्स होते हैं, तो वो क्या होते हैं चलिए देखते हैं। एक एटम है, एटम के न्यूक्लियस में प्रेजेंट होते हैं प्रोटॉन न्यूट्रॉन, बाहर रिवॉल्व करते हैं इलेक्ट्रॉन्स।
तो यहाँ पे मैंने इन सेल, जो ये सेल हैं इनको मैंने नेम दे दिया के, एल, एम और एक और बना करके एन। तो बेसिकली जो सेल होता है उसका रिप्रेजेंटेशन ही के, एल, एम और एन से होता है, जिसमें के जो होती है वो फर्स्ट सेल होती है, एल सेकंड सेल होती है, एम थर्ड सेल होती है और एन क्या होता है, फोर्थ सेल होती है। अगर N is equal to one है तो ये सेल होगी K cell, N is equal to two है इस केस में सेल होगी L cell, N is equal to three तो सेल होगी M, N is equal to four अगर है तो सेल होगी एन। इसी तरीके से N is equal to five अगर होता है तो सेल कौन सी होगी, ओ सेल होगी। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट हम देखते हैं कि Principal Quantum Number जो है वो इंफॉर्मेशन देता है about size of cell and energy of electrons. जैसे जैसे एन इंक्रीज होता है साइज और एनर्जी भी इंक्रीज होती है। अब एन कैसे इंक्रीज होता है, एन की वैल्यू में इंक्रीजमेंट होता है। ठीक है, एन इंक्रीज मतलब एन की जो वैल्यू है उसमें इंक्रीमेंट हो रहा है। ठीक, अगर एन की वैल्यू वन से टू, टू से थ्री, थ्री से फोर हो रही है तो उसके साथ साथ साइज में भी इंक्रीमेंट होता रहता है। कैसे? ये मैंने कहा ना ये न्यूक्लियस है और ये वाली मैंने कहा फर्स्ट सेल है, कहा ये वाली फर्स्ट सेल है जिसको मैंने के नाम दिया है। ठीक, ये न्यूक्लियस है, ये फर्स्ट सेल है, यहाँ से यहाँ तक का रेडियस देखो कितना कम डिस्टेंस है। सेकंड सेल है एल और इस न्यूक्लियस से इस एल की जो डिस्टेंस है, रेडियस है, वो बढ़ रही है, और फिर इसी न्यूक्लियस से इस थर्ड वाले सेल तक फिर से रेडियस बढ़ा, रेडियस बढ़ा मतलब साइज बढ़ा ना। तो के कब आता है, जब n is equal to one होता है। एल सेल कब आती है, जब n is equal to two होता है। एम सेल कब आती है, जब n is equal to three होता है। तो जैसे जैसे एन की वैल्यू इंक्रीज हो रही है हम देख रहे हैं कि साइज भी तो इंक्रीज हो रहा है ना। तो वही बात कही है कि जिस तरह जैसे जैसे एन का वैल्यू इंक्रीज होगा वैसे वैसे साइज भी इंक्रीज होगा और एनर्जी भी इंक्रीज होती जाती है। अब एन की वैल्यू होती क्या है, तो एन की वैल्यू जो होती है वो इंटीजर नंबर होते हैं, मतलब one two three, one two three four five से लेकर कहाँ तक ये जाता है, ये इन्फानाइट तक जाता है। ठीक, बट एन जो है उसकी वैल्यू ज़ीरो पॉसिबल नहीं होती, एन की वैल्यू ज़ीरो पॉसिबल नहीं होती। अब n is equal to, uh, zero नहीं होता, उसका रीज़न क्या है, क्योंकि कोई भी जो सेल होता है ना वो ज़ीरो से कभी स्टार्ट नहीं होता। कोई भी ऑर्बिट जो होता है वो ज़ीरो नहीं होता, सेल ऑर्बिट इन सब का स्टार्टिंग होती है वन से। तो इसलिए जो एन होता है उसका वैल्यू ज़ीरो नहीं होता, एन इंटीजर नंबर में रहता है वन टू थ्री से लेकर के इन्फानाइट तक, बट ज़ीरो वैल्यू पॉसिबल नहीं हो पाती। किसके लिए, Principal Quantum Number, जिसको हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं स्मॉल एन से। अब हम समझते हैं एजीमुथल या फिर एंगुलर मोमेंटम Quantum Number. इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं स्मॉल एल से। It gives information about number of subshell and shape of orbital. जो Azimuthal Quantum Numbers होते हैं वो number of subshell and shape of orbital के बारे में इंफॉर्म करते हैं।
जब हमने Principal Quantum Number पढ़ा तो हमने पढ़ा कि वो नंबर ऑफ सेल के बारे में बताते हैं और Azimuthal Quantum Number number of subshell के बारे में बताते हैं। और हमेशा ये बात ध्यान रखना कि सेल में ही सबसेल प्रेजेंट होते हैं। उधर हमने सेल के बारे में पता करा, अब यहाँ पे मैं नंबर ऑफ सबसेल के बारे में पता करना है। मतलब ये बात तो वही होगी कि स्ट्रीट का हमें पता है, अब किसी के घर का पता करना है, राइट। तो जो Azimuthal Quantum Number है जिसे हम स्मॉल एल से रिप्रेजेंट करते हैं, उसकी वैल्यू होती है 0 1 2 और यहाँ से लेकर के एन माइनस वन तक, ठीक। अगर, अगर n is equal to 1 है तो एल की सिर्फ एक वैल्यू पॉसिबल है, वो है 0। अगर n is equal to 2 है तो एल की वैल्यूज पॉसिबल हैं 0 1। n is equal to 3 है तो एल इज इक्वल टू होगा 0 1 2, मतलब यहाँ पे एल की तीन वैल्यूज पॉसिबल हो सकती हैं। अभी हम निकाल कैसे रहे हैं, मैंने कहा ना एल इज इक्वल टू हो सकता है 0 1 2 से लेकर के एन माइनस वन तक। तो मैंने यहाँ पे अगर n is equal to 3 माना है तो 3 माइनस वन क्या होगा, 2 होगा, और 0 1 से लेकर एन माइनस वन हो सकते हैं तो 0 1। तो इसीलिए यहाँ पे जो एल की वैल्यू हुई वो 0 1 2 आई। समझ में आ रहा है? पहले क्या होता है कि जो Azimuthal Quantum Numbers होते हैं वो number of subshell and shape of orbital को बताते हैं, उनको हम रिप्रेजेंट करते हैं स्मॉल एल से। अगर n is equal to 1 होता है तो एल की सिर्फ एक वैल्यू पॉसिबल होती है, वो है 0। अगर n is equal to 2 होता है तो एल की 2 वैल्यूज पॉसिबल हो सकती हैं, 0 1। n is equal to अगर 3 होता है तो एल की 3 वैल्यूज पॉसिबल होती हैं, 0 1 2, ठीक है। अब यहाँ पे एक चार्ट बनाया है, एक टेबल जैसी, तो उसको समझने से पहले हम जो नीचे वाली टेबल है उसे समझ लेते हैं कि कहना क्या चाह रहा है। यहाँ पे यहाँ पे बन-, लिखा हुआ है वैल्यू ऑफ एल, नीचे लिखा है notation for subshell, S P D F, ये क्या है, सबशेल्स हैं, ठीक है। तो इस टेबल में ये बताया गया है कि एल की वैल्यू अगर 0 होती है तो रिप्रेजेंट करता है एस सबसेल को, एल की वैल्यू 1 है तो मीन्स सबसेल है P, L is equal to 2 है तो सबसेल है D, L is equal to अगर 3 है तो सबसेल है एफ, ठीक है। आइए समझते हैं। अगर L is equal to 0 होता है तो यहाँ पे सबशेल कौन सी होती है, एस। अगर L is equal to 1 है तो सबशेल क्या होगी, P। L is equal to 2 है तो सबशेल क्या होती है, डी। एल की वैल्यू अगर 3 है तो सबशेल क्या होता है, एफ। तो अभी तक हमने ये समझा कि अगर हमारे एल की वैल्यू 0 दी गई है तो सबशेल क्या होगी, एस। अगर एल की वैल्यू 1 दी गई है तो सबशेल क्या होगी, पी। अगर एल की वैल्यू दी गई है 2 तो सबशेल होगी डी। एल की वैल्यू दी गई है 3 तो सबशेल कौन सी होगी, एफ, ठीक है। अब यहाँ पे इस टेबल को देख लेते हैं कि क्या है। यहाँ पे लिखा है सेल, सबशेल और वैल्यू ऑफ एल। अगर एन की वैल्यू होती है 1 तो सबशेल भी क्या होगा? वन। जैसे कि मैंने आपको कहा है कि जो सबसेल होती है वो सेल में प्रेजेंट होती है, इसलिए जितने सेल उतने सबसेल, ठीक है। तो n is equal to one, subshell होगी वन, और कौन सी सबसेल होगी? वन एस, और एस के लिए जो एल की वैल्यू होती है वो क्या होती है? Zero. N is equal to two, shell की जो बात कर रहे हैं हम वो है टू, तो सबसेल क्या होगा? वो भी टू होगा। कौन कौन से सबशेल्स होंगे? टू एस, टू पी, और वैल्यू ऑफ एल क्या होगा? ज़ीरो वन, और ये वन मतलब ये बता रहा है कि सबशेल क्या है? पी। ज़ीरो मतलब सबशेल है S. N is equal to three, subshell भी थ्री, कौन कौन से? Three S, three P, three D, मतलब ज़ीरो वन टू, ये हो गई एल के लिए वैल्यूज, जहाँ पे ज़ीरो का मतलब है एस, वन जो दिखा रहा है वो दिखा रहा है कि पी सबशेल है, और टू बता रहा है कि जो सबशेल है वो डी है। N is equal to four, subshell भी फोर होगी, कौन कौन सी सबशेल्स होंगी? Four S, four P, four D, four F. Value of L क्या होगी? ज़ीरो वन टू थ्री, तो ज़ीरो मतलब सबसेल कौन सी होगी? एस सबसेल, वन मतलब पी सबशेल, टू मतलब डी सबशेल, थ्री मतलब एफ सबशेल। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं मैग्नेटिक Quantum Number, बट, uh, मुझे लगता है जो वीडियो की लेंथ है वो थोड़ा बढ़ जाएगी, इसलिए जो बाकी दो बची हैं हमारी मैग्नेटिक Quantum Number और स्पिन Quantum Number, उसको हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तब तक एक छोटा सा रिकॉल कर लेते हैं कि आज हमने क्या पढ़ा, ठीक है। तो एक, एकदम सा क्विक सा रिवीजन जिसे कहते हैं वो करके देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमने पढ़ा Quantum Numbers के बारे में कि Quantum Numbers क्या होते हैं। तो हमें ये पता चला कि, अ, इलेक्ट्रॉन के एड्रेस को फाइंड आउट करने के लिए Quantum Numbers हेल्पफुल होते हैं कि अगर हमें किसी भी इलेक्ट्रॉन का एड्रेस जानना है तो Quantum Numbers की हेल्प से हम वो पता कर सकते हैं। तो फोर Quantum Numbers जो होते हैं डिटरमाइन करते हैं किसी भी इलेक्ट्रॉन के एड्रेस को। फर्स्ट आता है Principal Quantum Number, जिसको रिप्रेजेंट किया जाता है स्मॉल एन से। सेकंड आता है Azimuthal Quantum Number और ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम और सब्सिडरी Quantum Number, जिसको रिप्रेजेंट किया जाता है स्मॉल एल से। फिर आता है मैग्नेटिक Quantum Number, जिसको रिप्रेजेंट करते हैं स्मॉल एम से। फिर आता है स्पिन Quantum Number, जिसको रिप्रेजेंट किया जाता है स्मॉल एस से। सबसे पहले हमने पढ़ा Principal Quantum Number, जिसको रिप्रेजेंट किया जाता है स्मॉल एन से। तो ये हमें बताता है नंबर ऑफ सेल के बारे में जहाँ पर इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं। और सेल क्या होती है? के एल एम एन ओ, ये सभी क्या हैं? सेल होती हैं chemistry में। और अगर एन की वैल्यू वन है तो सेल होगी के, एन की वैल्यू टू है तो सेल होगी L, N is equal to अगर थ्री है तो सेल होगी M, N is equal to four है तो सेल होगी N, N is equal to अगर फाइव है तो सेल होगी ओ। नेक्स्ट पॉइंट में हम देखते हैं कि जो Principal Quantum Number होता है वो इंफॉर्मेशन देता है साइज ऑफ सेल के बारे में और एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन के बारे में। जैसे जैसे एन इंक्रीज होता है, मतलब जैसे जैसे एन की वैल्यू में, अ, इंक्रीमेंट आता है, वैसे वैसे साइज भी बढ़ता है और एनर्जी भी बढ़ती है। क्योंकि, अ, मैंने कहा कि, अ, फर्स्ट सेल के है, सेकंड सेल एल है, थर्ड एम है, फोर्थ एन है। तो ये जो के एल एम एन है वो किस बेस पे है? ये एन की वैल्यू के बेस पे तो है। N is equal to one है तो के, N is equal to to है तो L, N is equal to three है तो M, N is equal to four है तो एन। तो इधर से पहला डिस्टेंस पे गया के, मतलब एन इज इक्वल टू 1 पे, रेडियस भी कम था, मतलब रेडियस डिस्टेंस जो कम है तो साइज भी कम है। धीरे धीरे जैसे एन का नंबर इंक्रीज हो रहा है साइज भी बढ़ता जा रहा है। तो इसीलिए कहते हैं कि एन का नंबर में इंक्रीज, एन की वैल्यू में इंक्रीज कर जो होता है वो उसके साथ साथ साइज में भी इंक्रीज आता है, ठीक है। एन की वैल्यूज़ क्या होती हैं? एन की वैल्यूज़ जो होती हैं एक इंटीजर नंबर होता है, वो 1 से लेकर इन्फिनाइट हो सकता है बट ज़ीरो नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि किसी भी जो ऑर्बिट या फिर किसी भी सेल की जो वैल्यू होती है वो ज़ीरो से स्टार्ट नहीं होती, वो हमेशा 1 से स्टार्ट होती है। इसलिए एन की वैल्यू ज़ीरो पॉसिबल नहीं है, 1 से लेकर 2 से लेकर मतलब 3 जो भी होता है वहाँ से इन्फिनाइट होता है, मतलब ज़ीरो पॉसिबल नहीं होती, 1 2 3 टू इन्फिनाइट हो सकती है, ठीक है। नेक्स्ट हमने पढ़ा क्या था? नेक्स्ट हमने पढ़ा था Azimuthal Quantum Number, जिसको हम एंगुलर मोमेंटम Quantum Number ही बोल रहे हैं। It gives information about number of subshell and shape of orbital. वो शेप ऑफ ऑर्बिटल और नंबर ऑफ सबसेल के बारे में बताता है। इसे रिप्रेजेंट किया जाता है स्मॉल एल से। एल की वैल्यू होती है 0 1 2 से लेकर एन माइनस वन तक। अगर एन की वैल्यू 1 है तो हमारा एल क्या होगा? 0। अगर एन की वैल्यू 1 होती है तो एल होता है 0, एन की वैल्यू 2 है तो एल की भी 2 वैल्यूज पॉसिबल हैं, 0 और 1। N is equal to 3 है तो एल की 3 वैल्यूज पॉसिबल हैं, 0 1 2। और ऐसी ही अगर n is equal to 4 है तो एल की क्या क्या वैल्यूज हो जाएंगी? 0 हो जाएगा, 1 हो जाएगा, 2 हो जाएगा, 3 हो जाएगा। नेक्स्ट हम इसमें पढ़ेंगे मैग्नेटिक Quantum Number के बारे में। मुझे ऐसा लग रहा है कि इस वीडियो की जो लेंथ है वो थोड़ा सा बढ़ चुकी है, तो इसलिए वीडियो को मैं यहीं पे अभी एंड करना चाहूँगी। अभी हमारे 2 Quantum Numbers बचे हैं, मैग्नेटिक Quantum Number और स्पिन Quantum Number। उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में अपलोड करूँगी। अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ थोड़ा सा भी समझ में आ रहा है, फिर थोड़ा भी अच्छा लग रहा है, तो प्लीज़ गाइज कमेंट जरूर कीजिएगा और अपने एडवाइस सजेशन जो भी आप देना चाहते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं, अ, कमेंट। और बस अगर वीडियो पसंद आती है तो उसे लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अगर पसंद आता है तो। बाकी कमेंट्स तो ओपन है, आप अपने सजेशन, अपनी एडवाइस और अपनी क्वेरीज भी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Till then bye, take care, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।